चलो, hello and welcome to day 11 of GST. आज अपन स्टार्ट करेंगे tax invoice, debit note and credit note से। सबसे पहले अपन ये समझ के लेंगे कि डेबिट नोट कब इशू करने का और क्रेडिट नोट कब इशू करने का। एकदम ध्यान से सुनना, I know काफी ज्यादा बच्चों का ये कंफ्यूजन रहता है कि डेबिट नोट किसको बोलते हैं, क्रेडिट नोट किसको बोलते हैं, इसमें डिफरेंस ही नहीं पता चलता, तो ध्यान देना आप लोग। ये एक एग्जाम्पल से आप लोग समझो। यहाँ पे एक सेलर है, सेलर ने क्या किया, बायर को टेन थाउजेंड रुपीज का कोई भी मटेरियल सप्लाई किया। तो सेलर अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या एंट्री पास करेगा, buyer account debit to sales account ten thousand each. बाद में उसको रियलाइज हुआ दो केसेस, यार ये जो दस हजार का मैंने मटेरियल बेचा ना उसका एक्चुअल प्राइस एक लाख है, यानी कि जो मैंने डेटर का बैलेंस क्रिएट किया है दस हजार वो होना चाहिए था एक लाख, यानी कि मुझे डेबिट बैलेंस को बढ़ाना है। ऑलरेडी डेबिट बैलेंस है डेटर का, उसको बढ़ा के कितना करना है, एक लाख करना है, यानी कि नाइन्टी थाउजेंड का डेबिट एंट्री पास करना पड़ेगा। तो इस केस में सेलर इश्यू करेगा डेबिट नोट। वो क्या एंट्री पास करेगा, बायर अकाउंट डेबिट, क्योंकि डेबिट बैलेंस बढ़ाना है, टू सेल्स अकाउंट, कितना, नाइन्टी थाउजेंड। या फिर दूसरा केस, ये जो बायर था उसने दो हजार रुपए का मटेरियल रिटर्न दे दिया सेलर को, यानी कि बायर को अपना जो सेलर है उसको बायर का डेबिट बैलेंस अभी कम करना है। पहले बायर क्या बोल रहा था, मुझे दस हजार रुपए आने, अभी तो दो हजार रुपए का मटेरियल रिटर्न आ गया ना, अभी ये दो हजार को कम करना है, तो क्या इशू करेगा वो, क्रेडिट नोट, क्योंकि डेबिट बैलेंस को कम करना है। तो एंट्री क्या पास करेगा, sales return account debit to buyer account, कितना, टू थाउजेंड रुपीज। समझा कब रहता डेबिट नोट, कब रहता क्रेडिट नोट। बढ़ेंगे आगे। अभी अगला पॉइंट किसकी बात करता, tax invoice. अभी tax invoice का क्या मतलब है कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट यानी कि एक ऐसा इनवॉइस जो कि इशू करता है एक सप्लायर, किसको इशू करेगा, बायर को, जिसे हम लोग रेसिपिएंट भी बोल सकते हैं, to collect tax from that recipient और that buyer, उसको अपन बोलेंगे tax invoice. Tax invoice एक बेसिक कंडीशन है आपके आईटीसी को क्लेम करने के लिए, है ना। फिर अपन ने ये देखा था what is the time limit for issuing tax invoices. चलो मैं दोनों के बातें हमको आंसर दे देता हूं। Time limit for issuing tax invoices, यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर ध्यान देना। गुड्स के लिए टाइम लिमिट क्या रहता है tax invoice इशू करने का, तो उसके लिए तीन बातें। एक रहता है मेरा नॉर्मल केस, एक रहता है गुड्स सेंट ऑन अप्रूवल, और एक क्या रहता है रे, हाँ, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स। तो नॉर्मल केस में दो बातें, या तो मूवमेंट है या तो मूवमेंट नहीं है, अगर मूवमेंट है तो बिफोर और at the time of movement of goods, और अगर मूवमेंट नहीं है तो जब अपन उसको क्या दे रहे, पोजेशन दे रहे, तब आपको इनवॉइस इसको इशू करना पड़ेगा, tax invoice को। गुड्स सेंड ऑन अप्रूवल में आपको इनवॉइस विद इन कितने मंथ इशू करना पड़ता है, within six months from date of removal. और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स में आपको इनवॉइस कब इशू करना पड़ता है, when there is a periodical payment और सक्सेसिव स्टेटमेंट। यह है आपका time limit for issuing invoice in case of supply of goods. अभी आ जाता हूं मैं सप्लाई ऑफ सर्विस में। सप्लाई ऑफ सर्विस उसके अंदर भी दो बातें, एक रहता है नॉर्मल केस, एक रहता है कंटिन्यूअस सप्लाई और एक रहता है सेसेशन ऑफ सर्विस। सेसेशन यानी कि सर्विस कंप्लीट होने के पहले उसको बीच में से बंद करना। नॉर्मल केस में आपको इनवॉइस इशू करना है वैसे तो थर्टी डेज के अंदर, बट अगर आप कोई भी, ये है आपका नॉर्मल है ना, और फोर्टी फाइव डेज किसके लिए, bank, financial institution, NBFC, insurance company, इनको कितने दिन के अंदर इशू करना पड़ता है, फोर्टी फाइव डेज के अंदर। फिर अगला पॉइंट किसका आता है, मैं पहले सेसेशन को लिख देता हूं। सेसेशन में कब, व्हेन सर्विसेज सीजेस, यानी कि अगर आपका कोई सर्विस कंप्लीट नहीं हुआ और आपने उसको बीच में से ही खत्म कर दिया, तो जिस दिन आपने उसको खत्म किया भैया उस दिन आपको क्या करना पड़ेगा, tax invoice को इशू करना पड़ेगा। क्लियर है? चलो अगला पॉइंट किसकी बात करता, कंटिन्यूअस सप्लाई। किसकी बात करता, कंटिन्यूअस सप्लाई। उसके बाद अंदर तीन बातें। क्या पेमेंट के टर्म्स आपके कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लिखे हुए हैं क्या? पेमेंट के टर्म्स कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मेंशन है कि भैया ये ये दिन पे आपको पेमेंट करना है, तो before the date of such payment आप लोगों को tax invoice इशू करना पड़ेगा, या तो उस दिन या तो उसके पहले, बिफोर और at the date of payment. अगर ये जो पेमेंट के टर्म्स है ये मेंशन नहीं है, पेमेंट के टर्म्स मेंशन नहीं है, तो जिस दिन आप लोगों को रिसीट ऑफ पेमेंट हो रहा उस दिन पे आपको इनवॉइस इशू करना पड़ेगा। और लास्ट कौन सा केस आएगा आपका कि पेमेंट जो है आपका, such payment is linked to an event, linked to an event और माइलस्टोन। जैसे कि घर का काम चालू है, फर्स्ट स्लैब हो गया तो पेमेंट मिलेगा, सेकंड स्लैब हो गया तो पेमेंट मिलेगा। तो यहाँ पे आपको इनवॉइस कब तक इशू करना है, बिफोर और at the time of completion of such milestone. जिस दिन वो माइलस्टोन अचीव हो रहा है उस दिन या उसके पहले तक आपको tax invoice को इशू करना पड़ेगा। Is it clear? सबको यहां तक समझाएगा, जल्दी बताओ। ये पूरा चीज मैं आपके स्क्रीन के ऊपर रख रहा हूं, एक ही मिनट, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट एक लेके रख देना।
एक ही मिनट, ये रही पूरी स्क्रीन। तक बढ़ेंगे अगले पॉइंट पे। ओ हो हो, अभी किसकी बात चालू है? अच्छा, एक बात को ध्यान से समझना, ठीक है। एक पॉइंट है यहाँ पे, अगर कोई भी, अरे भैया किधर चला गया तू, हाँ, अगर कोई भी insurer, banking company, finance institution, NBFC, telecom operator अगर टैक्सेबल सप्लाई कर रहा है between distinct person, distinct person मतलब उसी के, yes, section 12 and 13 of CGST act में भी था, बराबर। तो अगर कोई भी insurance, banking company, financial institution, NBFC, telecom operator अपने ही सेम पैन बट दूसरे जीएसटी नंबर को सप्लाई कर रहा, तो वो tax invoice कब तक इश्यू कर सकता? बिफोर और at the time of recording the same in the books of accounts. यानी कि जिस दिन उसने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री पास किया कि भैया मैंने तेको सर्विस दिया, ये कौन बोल रहा है? एक जीएसटी नंबर दूसरे जीएसटी नंबर को बोल रहा मैंने देखो सर्विस दिया, मैंने मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री पास कर दिया। तो जिस दिन तू बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री पास कर रहा है, या तो उस दिन इनवॉइस को इश्यू कर, या तो ध्यान से समझ, तू जो क्वार्टर में उसको सर्विस दे रहा है ना, वो क्वार्टर का जो लास्ट डेट है ना, उस दिन उसको इनवॉइस को रिकॉर्ड कर, या तो before the expiry of the quarter during which the supply was made. मान ले तूने आज बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री पास किया, A branch account debit to sales account, तूने एंट्री का पास किया 2 नवंबर 2023, तो तू इनवॉइस को कब इश्यू कर सकता है? या तो 2 नवंबर को कर, या तो इसको तू इश्यू कर सकता है अप टू 31 दिसंबर 2023, क्योंकि ये क्वार्टर खत्म होने के लास्ट दिन तक तू इनवॉइस को इश्यू कर सकता। ठीक है, चलो फिर अगला पॉइंट आता है रिवाइज्ड tax invoice. क्या आता है? रिवाइज्ड tax invoice. देखो इसका क्या मतलब है। अभी बात क्या हो गई, दो नवंबर एक तारीख आई, दो नवंबर, ठीक है। आप सेक्शन 22 के हिसाब से जीएसटी में रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल हो गए थे। आपने 14 नवंबर को एप्लीकेशन किया, क्या किया? एप्लीकेशन मेड, यानी कि मैं बोलूं एप्लीकेशन विद इन 30 डेज आप लोगों ने कर लिया। आपको सर्टिफिकेट ग्रांट हो रहा है 15 दिसंबर को, क्या मिल रहा है आपको? Certificate granted. अच्छा, सर्टिफिकेट ग्रांट होगा but effective date of registration कब से माना जाएगा? 2 नवंबर, because application was made within 30 days. तो अभी भैया बात कैसे होगी मालूम है क्या? आप 2 नवंबर से लेके 15 दिसंबर तक आप अभी माने गए हो जीएसटी में रजिस्टर्ड हो, बट जब आपने एक्चुअल सप्लाई किया तब आपके पास जीएसटी नंबर नहीं था, इसके लिए आपने कभी tax invoice को इशू ही नहीं किया। तो ये पीरियड के लिए आपको इशू करना पड़ेगा रिवाइज्ड tax invoice. क्या इशू करना पड़ेगा? Revise tax invoice. और भैया रिवाइज tax invoice कितने टाइम के अंदर इशू करने का? Within 1 month from date of issuance of registration certificate. यानी कि रिवाइज tax invoice आप कब तक इशू करोगे? Within one month, within 1 month from 15 December, that is up to 14 January आपको क्या करना पड़ेगा? रिवाइज tax invoice को इशू करना पड़ेगा। क्लियर है क्या ये पॉइंट? समझा क्या? चलो लगा दो इसका स्क्रीनशॉट लेके लग दो एक एग्जांपल आप लोगों के लिए। लाइबल फॉर रजिस्ट्रेशन, ठीक है। चलो मैं एक मिनट के लिए सिर्फ स्क्रीन दिखा रहा हूं आपको। चलो अभी आता है tax invoice for small value. देखो ये क्या बोलते हैं मालूम है क्या? देखो दो बातें, मैं इसको ना एक चार्ट में लिख के देता हूँ। Tax invoice आप किसको इश्यू कर रहे हो? या तो आप बी टू बी को कर रहे हो या तो बी टू सी को कर रहे हो। बी टू बी को कर रहे हैं तो कंपलसरी आपको सेपरेट ही देना पड़ेगा। सेपरेट क्या रहता है? कंपलसरी, आप उसको कंसोलिडेट नहीं कर सकते। आप किसको दे रहे हो अभी? B to C. B to C में अमाउंट कितना है आपका? क्या अमाउंट? अगर ये अमाउंट है, अगर अमाउंट है मोर देन 200, मोर देन 200 तो आपको सेपरेट इनवॉइस को कंपलसरी इश्यू करना पड़ेगा। या तो आपका अमाउंट है अप टू 200, अप टू 200, ठीक है। और रेसिपिएंट को इनवॉइस, रेसिपिएंट को इनवॉइस, दो बातें, अगर उसको इनवॉइस चाहिए तो आपको उसको सेपरेटली अलग इनवॉइस देना पड़ेगा, बट उसको इनवॉइस नहीं चाहिए, किसको, रेसिपिएंट को इनवॉइस नहीं मिला तो भी चलेगा। तो इसको क्या बोलते हैं मालूम है क्या, तू है ना भाई फिर डे एंड पे एक कंसोलिडेटेड इनवॉइस को इशू कर दे। वापिस से क्या बोल रहे हैं, देखो अगर तू बी टू बी सप्लाई कर रहा है तो भैया सेपरेट इनवॉइस देना पड़ेगा, बी टू सी कर रहा अगर 200 के ऊपर है तो सेपरेट इनवॉइस दे, अमाउंट 200 के नीचे रेसिपिएंट बोल रहा है लेकिन मेरे को फिर भी इनवॉइस चाहिए तो देखो उसको इनवॉइस देना पड़ेगा, बट रेसिपिएंट वाला मेरे को इनवॉइस की क्या जरूरत, मैं क्या करूंगा लेके, तो तू सारे ऐसे सप्लाई जो 200 रुपए के नीचे हुए थे जिधर रेसिपिएंट अनरजिस्टर्ड था और उसने देर से इनवॉइस नहीं मांगा ना, तो उसका डे एंड पे कंसोलिडेटेड इनवॉइस को इशू कर दे, ठीक है। फिर अगला पॉइंट आता है invoice cum bill of supply. मतलब तू अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड पर्सन है और तू taxable as well as exempt supply कर रहा, किसको कर रहा, देखो क्या क्या बोला हुआ है, एग्जेम्प्ट सप्लाई कर रहा और टैक्सेबल सप्लाई कर रहा साथ में, मतलब supplying taxable as well as exempted goods, but किसको कर रहा, अनरजिस्टर्ड पर्सन को, तो तू इशू कर देगा invoice cum bill of supply. यानी कि अगर तू सिर्फ एग्जेम्प्ट गुड्स को बेच रहा है या सिर्फ कॉम्पोजिशन स्कीम में अगर तू कोई सप्लाई कर रहा तो इशू क्या करेगा, बिल ऑफ सप्लाई। इधर ये वर्ड को डिलीट करना पड़ेगा। बट अगर तू नॉर्मल सप्लाई कर रहा, एक ही मिनट, हाँ देखो सिंपल सी बात है, सेक्शन 9 सेक्शन 10, 10 वाला क्या करता है issue bill of supply, section 9 वाला क्या इशू करेगा, अगर ये टैक्सेबल सप्लाई है, टैक्सेबल सप्लाई तो क्या इशू करेगा, tax invoice. अगर ये सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई कर रहा तो क्या इशू करेगा, bill of supply. Taxable plus exempt supply कर रहा है तो क्या इशू करेगा, invoice cum bill of supply. क्या इशू करेगा, invoice cum bill of supply. Clear है? चलो अगला point, receipt voucher and refund voucher. एकदम ध्यान से समझ के लेना, सॉरी ये एक था, ये दूसरा था, है ना। ये था समझो आपका बायर, ये था आपका सेलर। बायर ने सेलर को दिया एडवांस, क्या दिया, एडवांस। कोई ट्रांजैक्शन करने का था, बायर बोला यार ये देख ये ट्रांजैक्शन जो करना है उसके लिए मैं तुझे एडवांस इशू कर रहा हूं। तो जब बायर ने एडवांस दिया तब सेलर क्या इशू करेगा इसको, रिसिट वाउचर। क्या देगा, रिसीट वाउचर। मतलब सेलर ये बात को एक्नॉलेज करेगा कि मेरे को तेरे से इतना इतना पैसा मिला है। तो बाद में दो बातें होगी, बाद में कितनी बातें होगी, दो।
कौन सी दो बातें होगी? या तो एक होगा सप्लाई, है ना, नहीं तो ट्रांजैक्शन हो जाएगा कैंसिल। तो अगर सप्लाई हुआ तो सेलर क्या इशू करेगा? आइदर tax invoice इशू करेगा और क्या इशू करेगा? बिल ऑफ सप्लाई, है ना, आइदर tax invoice और बिल ऑफ सप्लाई। बट अगर ये ट्रांजैक्शन कैंसिल हो गया, ट्रांजैक्शन क्या हो गया? कैंसिल हो गया, तो ये क्या इशू करेगा? रिफंड वाउचर। क्या इशू करेगा? रिफंड वाउचर। समझा क्या? क्लियर है क्या? और अगर ये जब एडवांस दिया तो मैं बोलूं बायर ये भी इशू कर सकता पेमेंट वाउचर। क्या इशू कर सकता है? पेमेंट वाउचर। समझा क्या? इज इट क्लियर? लगा तो इसका भी एक स्क्रीनशॉट लेके रख लो दोस्तों आप लोग। आ गई। फिर आता है self invoice and payment voucher for tax under RCM, कि अगर रजिस्टर्ड पर्सन कोई भी गुड्स को खरीद रहा है अनरजिस्टर्ड पर्सन से, तो वो क्या इशू करेगा? सेल्फ इनवॉइस। क्या इशू करेगा? सेल्फ इनवॉइस, खुद को इनवॉइस दे देगा। ये पार्ट को भी आप लोग कट कर लो, ये नॉट एप्लीकेबल है, ठीक है। फिर ये continuous supply of goods, continuous supply of service का अपन ने ऑलरेडी देखा हुआ है, ये भी पॉइंट मैंने आपको ऊपर बता दिया, ये भी पॉइंट आपको ऊपर बता दिया गया है। फिर आता है कि पर्टिकुलर्स ऑफ tax invoice. देखो डिपार्टमेंट कहीं पे भी ये नहीं बोलता कि आपका tax invoice का ना एग्जैक्ट स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, यानी कि टॉप राइट में ये लिखने का, टॉप लेफ्ट में ये लिखने का, लेफ्ट साइड ये, राइट साइड ये, वैसा कुछ नहीं। जो डिजाइनिंग है वो तुम तुम्हारे हिसाब से कर सकते हैं, बट उसके अंदर क्या क्या कंटेंट आना चाहिए वो कंपलसरी बताया गया हुआ है। तो उसके अंदर क्या क्या बोल रहे हो, एक तो आपको आपका नाम और एड्रेस बताना पड़ेगा, आपका जीएसटी नंबर बताना पड़ेगा, आपको आपका सीरियल नंबर बताना पड़ेगा, मैक्सिमम कितना रहना चाहिए 16 डिजिट, और हर एक साल के लिए वो क्या रहना चाहिए, यूनिक यानी कि न्यू रहना चाहिए। फिर कौन से दिन पे अपना tax invoice को दिया, अगर आपका रेसिपिएंट रजिस्टर्ड है तो उसका नाम, एड्रेस, जीएसटी नंबर दो। आपको एचएसएन कोड भी देना कंपलसरी है। आपको आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई बताना पड़ता है, रेट ऑफ टैक्स बताना पड़ता है, amount of tax, value of supply, place of supply, delivery का एड्रेस, क्या टैक्स फॉरवर्ड चार्ज में पे करना है या रिवर्स चार्ज में पे करना है, और आपको आपका साइन देना पड़ता है।
मोडुस, मोडुस यानी कि क्या, कितने टाइप में आपको tax invoice को इशू करने का। तो अगर गुड्स रहा, गुड्स, तो ये इनवॉइस आता है आपका ट्रिप्लिकेट, ओरिजिनल जाता है बायर को, डुप्लीकेट जाता है ट्रांसपोर्टर को, ट्रिप्लिकेट रहता है सप्लायर के पास। वेर एज अगर ये सर्विसेज है तो ये हो गया डुप्लीकेट, यानी कि दो कॉपीज, ओरिजिनल वाला दोगे बायर को, डुप्लीकेट वाला आप अपने पास संभाल के रखोगे, ठीक है। फिर आता है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, यानी कि जब रेसिपिएंट खुद लायबल है गवर्नमेंट को टैक्स पे करने के लिए, तो उसको खुद के ऊपर ही एक इनवॉइस को इश्यू करना पड़ता है, जो कि रहता है फॉर्म आपका जीएसटी INV 1, यानी कि an issue in respect of the goods so received by him who is not registered on the date of receipt, मतलब सप्लायर अनरजिस्टर्ड है तो आपको क्या इशू करना पड़ेगा, खुद के ऊपर इनवॉइस को इशू करना पड़ेगा। क्लियर है। फिर ये रिसीट वाउचर क्या रहता है वो मैंने आपको बता दिया, डेबिट नोट क्रेडिट नोट क्या रहता मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। हाँ, डेबिट नोट मैं कब तक इशू कर सकता, डेबिट नोट का लास्ट डेट क्या रहता, तो जो प्रीवियस, जो फाइनेंशियल ईयर का मेरा डेबिट नोट या क्रेडिट नोट है, डेबिट नोट या क्रेडिट नोट, जो फाइनेंशियल ईयर में मैंने डेबिट नोट या क्रेडिट नोट दिया, जो फाइनेंशियल ईयर में डेबिट एंड क्रेडिट नोट दिया, भैया इनवॉइस कौन से साल में दिया मेरे को मत बता, तूने debit note and credit note जो साल में दिया वहां से जो 30 नवंबर ऑफ नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर और annual return whichever is earlier, यहां तक आप लोग क्या इश्यू करोगे, डेबिट नोट या फिर क्रेडिट नोट। क्लियर है क्या? चलो ये मैंने आपको बता दिया, लगा तो इसका भी एक स्क्रीनशॉट लेके रख लो आप लोग। चलो बढ़ेंगे आगे। फिर एक पॉइंट आता है HSN code, harmonise system of nomenclature. ये क्या बोलते हैं कि अगर तुम्हारा पिछले फाइनेंशियल ईयर में, पिछला जो साल में तुम बिजनेस कर रहे हो वो नहीं, पिछले फाइनेंशियल ईयर में अगर तुम्हारा टर्नओवर 5 करोड़ तक है, किधर तक है, 5 करोड़, तो तुम्हारे को बी टू बी को 4 डिजिट का एचएसएन कोड देना कंपलसरी है, बी टू सी को 4 डिजिट ऑप्शनल है, 4 डिजिट ऑप्शनल है। पर अगर तुम्हारा टर्नओवर 5 करोड़ से ज्यादा है तो तुम्हें कंपलसरी 6 डिजिट का एचएसएन कोड देना पड़ेगा, फिर तुम सप्लाई बी टू बी करो या फिर बी टू सी सप्लाई करो, ठीक है। चलो फिर ये इनवॉइस कम बिल ऑफ सप्लाई क्या था वो बता दिया, टाइम लिमिट अपन ने ऑलरेडी देख लिया है, मैनर भी देख लिया है, ओरिजिनल, डुप्लीकेट, ट्रिप्लीकेट। फिर एक आता है पॉइंट आपका ई इनवॉइसिंग। कौन सा पॉइंट आता है? ई इनवॉइसिंग। चलो ई इनवॉइसिंग वाला पॉइंट है ना, एक सेकंड आप लोग यहाँ पे देख लो, एक ही मिनट है दोस्तों, बच्चा लोग एक ही मिनट मैं ई इनवॉइसिंग एग्जैक्टली है ना जो न्यू वाला पॉइंट है ना वो आपको बता रहा हूँ। ये देखो ई इनवॉइसिंग आज के टाइम पे कब एप्लीकेबल है, कब एप्लीकेबल है? जब आपका टर्नओवर 10 करोड़ के ऊपर गया। जब आपका टर्नओवर कितने अमाउंट के ऊपर गया? 10 करोड़। यहाँ पे आपके पुराने मॉड्यूल है आपके पास, यहाँ पे अमाउंट अलग लिखा रहेगा। तो ई इनवॉइसिंग कितने रुपीस के ऊपर एप्लीकेबल है? If turnover in any financial year from 17-18 is more than 10 crore, तो आपको जो भी आपका बी टू बी सप्लाई रहेगा उसको कंपलसरी क्या करना पड़ेगा? ई इनवॉइसिंग करना। अभी ई इनवॉइसिंग का क्या मतलब है? आप लोग आपको जैसे नॉर्मल इनवॉइस को बनाना है वैसे बनो, नॉर्मल फिजिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक कैसे भी बनाओ, उसको अपलोड आपको अपलोड करना पड़ता है आईआरपी पे। कहाँ पे अपलोड करोगे? आईआरपी, इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल। आप आपकी जेसन फाइल को अपलोड करोगे, वहां पे आपके ई इनवॉइस के अगेंस्ट आपको मिलेगा एक IRN, invoice reference number, plus साथ में आपको मिल जाएगा एक क्यूआर कोड। तो जो आईआरपी के पोर्टल ने आपको आईआरएन और क्यूआर कोड दिया वो आप आपके इनवॉइस के ऊपर चिपकाओगे, यानी कि प्रिंट करोगे और आप आपके बायर को दे दोगे। ठीक है, सिर्फ बी टू बी सप्लाई के लिए ही है ये, ये कोई भी एंगल से बी टू सी सप्लाई के लिए नहीं है। सर मेरा टर्नओवर 5 करोड़ है, क्या मैं ई इनवॉइसिंग कर सकता? तो ये स्कीम ऑप्शनल नहीं है। अगर आपका टर्नओवर 10 करोड़ के ऊपर गया तो ही आप लोगों को ई इनवॉइसिंग करना है, नहीं तो उसको करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये स्कीम किस किस को एप्लीकेबल नहीं है? एस ई जेड यूनिट्स को एप्लीकेबल नहीं है, इंश्योरर को एप्लीकेबल नहीं है, एनबीएफसी को एप्लीकेबल नहीं है, GTA, banking company, financial institution, passenger transport service, या फिर अगर आपका सिनेमा हॉल है, इनको ये कंपलसरी नहीं है। फिर आता है bill of supply. Bill of supply कौन इशू करेगा? या तो सेक्शन 10 यानी कि कॉम्पोजिशन वाला पर्सन, या तो जो पर्सन सेक्शन 9 में रजिस्टर्ड है बट वो कोई एग्जेम्प्ट सप्लाई कर रहा है तो वो पर्सन इशू करेगा बिल ऑफ सप्लाई। अभी से उसके कंटेंट क्या क्या रहने चाहिए, नाम, address, consecutive serial number, maximum 16 digit का, यानी कि सेम थिंग्स जो tax invoice में थी, यहाँ पे सिर्फ वो टैक्स के डिटेल्स को मेंशन नहीं करेगा क्योंकि वो कलेक्ट नहीं करने वाला है। फिर आता है आपका रिसीट वाउचर। ये भी मैंने आपको बता दिया था क्या रहता है रिसीट वाउचर, इसके अंदर का कंटेंट है क्या क्या रहेगा, बेसिक पॉइंट इसको रीड कर लेना, ज्यादा टाइम डालना भी मत इसके ऊपर, ये कंटेंट के ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा, कंसेप्ट को अपन ने देख लिया था, receipt voucher, refund voucher, payment voucher. Revise tax invoice मैंने आपको बताया था कौन से टाइम पे इशू करना है, सिर्फ यहाँ पे ऊपर नाम रहना चाहिए revise tax invoice. Debit note credit note के बारे में भी आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। फिर आता है tax invoice in special cases, ISD के लिए अलग से दिया गया हुआ है, ठीक है, ये भी बेसिक पॉइंट है, ये नहीं रहा तो भी चलेगा। हाँ, फिर एक पॉइंट आता है आपका डिलीवरी चालान। अभी डिलीवरी चालान कब इशू करोगे आप, कि देखो आप सप्लाई कर रहे हो बट वो कितना क्वांटिटी का सप्लाई होने वाला है ना आपको नहीं मालूम है, या फिर कोई ऐसा मूवमेंट है बट आपको मालूम ही नहीं कि वो सप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा। जैसे कि अब आपके फैक्ट्री से लिक्विड गैस को लेके जा रहे हो बट आपको मालूम ही नहीं कि रेसिपेंट एग्जैक्टली कितने क्वांटिटी को लेने वाले हैं। अब आपका बड़ा टैंकर लेके जा रहे हैं, वहां पे उसको जितना रिक्वायरमेंट रहेगा आप उसको सप्लाई कर दोगे, यानी कि ये मूवमेंट जब हो रहा है गुड्स का, आपको क्या इशू करना पड़ेगा, डिलीवरी चालान। वहां पे जाके जब आपका एक्चुअल में सप्लाई हो गया तो उसी टाइम पे आप लोग क्या इशू कर दोगे, tax invoice. तो अगर लिक्विड गैस को आप सप्लाई कर रहे हो, या तो आप जॉब वर्क के लिए गुड्स को लेके जा रहे हो, यानी कि आपका मूवमेंट हो रहा है बट सप्लाई नहीं हो रहा है, कोई जॉब वर्क के लिए जा रहा है, गुड्स आपको रिटर्न आने वाले, या तो transportation of goods for reason other than by way of supply, यानी कि इधर एक एग्जांपल देख लो, goods sent on approval basis, मतलब आपने सामने वाले को गुड्स बेचा, आपने बोला कि तुझे पसंद आया तो रख लेना, बात नहीं तो मैं रिटर्न ले लूंगा, यानी कि मूवमेंट हो रहा बट सप्लाई तो हो नहीं रहा। या फिर एनी अदर केसेस में आपको इशू करना पड़ेगा डिलीवरी चालान। ये भी तीन इसमें रहता है, ओरिजिनल कंसाइनी यानी आप जिसको मटेरियल दे रहे हो, डुप्लीकेट ट्रांसपोर्ट यानी जो मटेरियल लेके जा रहा है, ट्रिप्लीकेट फॉर कंसाइनर यानी कि जो मटेरियल को बेच रहा है, ठीक है। चलो फिर आते हैं कि अगर आपने गुड्स को सेमी नॉकडाउन या कंप्लीट नॉकडाउन कंडीशन में बेचा, सेमी नॉकडाउन और कंप्लीट नॉकडाउन यानी कि इसका एक बेस्ट एग्जांपल है आज के टाइम पे, आइकिया से फर्नीचर लेना। वो क्या करते हैं, एक बड़ा बेड आपके घर पे डिलीवर कर देते बट एक छोटू से बॉक्स में आते, यानी कि वो डिसमेंटल रहता, उसको आप नट वगैरह में घर पे आके जब फिटिंग वगैरह करते हो, तो अगर वो वैसे कंडीशन में आ रहा है तो आप लोग है ना पूरा इनवॉइस इशू करोगे जब आपका फर्स्ट कंसाइनमेंट जा रहा है। एवरी कंसाइनमेंट के साथ तुम लोग इशू करोगे डिलीवरी चलान, और क्या दोगे, जो पुराना इनवॉइस था ना, जो पहला इनवॉइस इशू किया उसका जेरोक्स कॉपी देते जाओगे। और जब लास्ट वाला आपका ये जाएगा ना, लास्ट कंसाइनमेंट, तब आप लोग भेजोगे original copy of invoice. Clear है क्या? चलो फिर अगला पॉइंट आता है अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड। अकाउंट्स और रिकॉर्ड आपको जीएसटी के अंदर मेंटेन करना पड़ेगा। कौन से प्लेस ऑफ बिजनेस पे मेंटेन करना पड़ेगा, तो आपके प्रिंसिपल प्लेस पे उसको मेंटेन करने का। अगर आपका कोई एडिशनल प्लेस है तो वहां पे भी आपको मेंटेन करना पड़ेगा। रिकॉर्ड में आप लोग क्या क्या मेंटेन करोगे, तो आप मेंटेन करोगे आपने कितने गुड्स को प्रोडक्शन या मैन्युफैक्चर किया, कितना था आपका इनवर्ड एंड आउटवर्ड सप्लाई, कितना स्टॉक किया आपके पास, आपने कितना आईटीसी अवेल किया, कितना आउटपुट टैक्स पेबल है, और बाकी के डिटेल जो आपको डिपार्टमेंट ने संभालने बोली। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर आप कोई भी ऑपरेटर हो या ओनर हो वेयर हाउस के, या फिर आप लोग कौन हो, ट्रांसपोर्टर हो, या तो आप वेयर हाउस के मालिक हो, या तो आपने किसी का वेयर हाउस ऑपरेट करने के लिए लिया, या फिर आप ट्रांसपोर्टर हो, और फिर भले ही आप जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं हो, फिर भी आपके पास जो जो मटेरियल आया हुआ है उसका सारा डिटेल मेंटेन करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर है जीएसटी एक्ट के हिसाब से। फिर भले ही तुम जीएसटी में रजिस्टर्ड हो या ना हो, आपको सारा डेटा मेंटेन करना पड़ेगा। Is it clear? चलो फिर ये आता है ऑडिट रिक्वायरमेंट। अनफॉर्चुनेटली अभी ये पार्ट रहा नहीं है, ठीक है। चलो सर, जीएसटी के रिकॉर्ड को कितने टाइम के लिए मेंटेन करके रखने का, तो answer is until the expiry of 72 months from the due date of furnishing annual return to which the accounts record. अभी समझो कब तक मेंटेन करना है, 72 मंथ कहां से, due date of annual return से। यानी कि अभी समझो मेरा फाइनेंशियल ईयर कौन सा चल रहा है करंट 23-24, इसका मैं एनुअल रिटर्न कब फाइल करूंगा, एनुअल रिटर्न 31 दिसंबर 2024, तो यहां से 72 मंथ्स, यहां से 72 मंथ्स, यानी कि 72 मंथ्स मतलब कितने साल हो गए, 6 साल हो गए, यानी कि 25, 26, 27, 28, 29, 30, यानी कि रिकॉर्ड को कब तक मेंटेन करना है, 31 दिसंबर 2030 तक मुझे रिकॉर्ड्स को मेंटेन करके रखना पड़ेगा। क्लियर है?
या फिर अगर आप एक पार्टी हो टू अपील तो आपको रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा minimum one year after disposal of such appeal as the case में भी। यानी कि मान लो कल जाके आपका कोई अपील हुआ ये वाले साल को लेके, कौन सा प्रीवियस ईयर को, 23-24, और उसका डिसीजन आपको कब मिल रहा है, 30 सितंबर 2020 30 को। चलो कब मिल रहा है, 30 सितंबर 2030। तो यहां से एनुअल देखो, ये साल का एनुअल रिटर्न का डेट क्या था, 31 दिसंबर 2030, बट यहां से एक साल खत्म होने तक भी आपको रिकॉर्ड को मेंटेन करके रखना पड़ेगा। यानी कि रिकॉर्ड को कब तक मेंटेन करने का, तो जो साल का एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट है वहां से या तो 72 मंथ्स, या तो अगर आपका अपील या रिवीजन जा रहा है तो वो खत्म होने के बाद में, उसकी ऑर्डर आने के बाद में एक साल तक आपको रिकॉर्ड को मेंटेन करके रखना पड़ेगा। क्या क्या मैंडेटरी है, production record, raw material, work in progress, finish goods, inward supply, outward supply, taxes paid, IT cell, output tax liability वगैरह सब आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा। चलो फिर आता है ई वे बिल। ई वे बिल का क्या मतलब है, इलेक्ट्रॉनिक वे बिल। अगर कोई भी गुड्स का मूवमेंट हो रहा है, कोई भी रीजन से हो रहा, तो मूवमेंट चालू होने के पहले आपको जीएसटी डिपार्टमेंट को बताना पड़ता है कि भैया मैं ये गुड्स को मूवमेंट कर रहा हूं, मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूं, मेरे को कोई फ्रॉड नहीं करने का है, छुपाने का नहीं है, काला धंधा नहीं करने का है, ये मेरा ट्रांजैक्शन हो रहा है, ये मैं आपको पहले ही इन्फॉर्म कर रहा हूँ। उस केस में आता है आपका ई वे बिल। ई वे बिल आपको तब इश्यू करना है जब आपका कंसाइनमेंट का वैल्यू कितने से ज्यादा है, पचास हजार से ज्यादा है। सर कंसाइनमेंट वैल्यू का क्या मतलब है? कंसाइनमेंट का वैल्यू ऐसा है कि आपका taxable value plus all the taxes, यानी कि इन शॉर्ट आप समझ लो जो भी आपका इनवॉइस का वैल्यू है, इनवॉइस का वैल्यू अगर आपका पचास हजार से ज्यादा है तो आप लोगों को क्या इश्यू करना पड़ेगा, ई वे बिल जनरेट करना पड़ेगा। ठीक है, ई वे बिल किधर तक वैलिड रहता है सर? तो देखो इसके अंदर दो बातें रहती है। एक तो आपका नॉर्मल केस में 200 किलोमीटर के लिए एक दिन, एवरी एडिशनल 200 किलोमीटर के लिए एक दिन। और अगर ये मल्टी मॉडल कार्गो है, मल्टी मॉडल कार्गो यानी कि अगर आप रोड से जा रहे हो बाद में वाटरवे को ले रहे हो, एयरवे को ले रहे हो, बाद में वाटरवे को ले रहे हो, यानी कि एक दो, दो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है, बट एक मोड के अंदर आपका वाटरवे कंपलसरी है। या फिर अगर आपका मल्टी डायमेंशनल कार्गो है, ओवर डायमेंशनल कार्गो है, ओवर डायमेंशनल यानी कि बहुत बड़ी बड़ी जो ट्रक रहती है जो एरोप्लेन के टायर वगैरह लेके जाती, उसको बोला है भाई तेरे को 20 किलोमीटर के लिए one day, every other 20 kilometre के लिए वन डे मिलेगा। यानी कि सर अगर मेरे 480 किलोमीटर हुए तो कितने दिन मिलेंगे? तो दो ही दिन मिलेंगे। पहले 200 किलोमीटर के लिए एक दिन, फिर बाद में 200 किलोमीटर या उसके ऊपर के पार्ट के लिए एक ही दिन। मतलब पहले 200 के लिए एक मिल गया, फिर अगले 200 के लिए एक मिल गया, और 80 है ना तो पहले वाले ही 200 के अंदर इंक्लूड हो गया। समझा गया? यस।
फिर अगर आप कॉम्पोजिशन वाले बंदे हो और अगर आपने टैक्स का पेमेंट नहीं किया दो कॉन्सेक्यूटिव क्वार्टर के लिए, आपने थ्री बी को फाइल नहीं किया या जीएसटीआर वन को नहीं फाइल किया कोई भी दो मंथ के लिए, तो आपका ई वे बिल का पोर्टल ब्लॉक हो जाएगा। फिर आता है आप लोगों को रिटर्न्स भरने पड़ते। पहले तो आता है G S T R one section thirty seven में आप फाइल करते हो, जिसके अंदर आप सारा आपका आउटवर्ड सप्लाई क्या क्या हुआ है वो बताते हो। जीएसटीआर वन किसको फाइल नहीं करना है? Input service distributor, NRTP, composition person, TDS person, TCS person, OIDAR services को फाइल नहीं करना पड़ता है। ये डेट अभी आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, आपको डेट याद रखनी है टेंथ मंथ खत्म हो गया तो टेंथ डेट तक आप लोगों को जीएसटीआर वन फाइल करना पड़ता है। फिर आता है GSTR two A two B under section thirty eight. ये क्या होता है? ऑटो पॉपुलेट होता है। टू बी जनरेट होता है फोर्टीन ऑफ नेक्स्ट मंथ और क्वार्टर। टू बी के हिसाब से आप लोग आईटीसी को लेते हो। ये रहता है स्टैटिक, एक बार जनरेट हो गया तो बार बार चेंज नहीं होगा। वेर एज टू ए क्या रहता है मेरा? डायनेमिक, रियल टाइम बेसिस पे अपडेट होता जाता है। मैं इसको किसके लिए यूज करता हूँ? रिकंसिलिएशन के लिए, ठीक है। फिर आता है मेरा पेमेंट। मैं पेमेंट किसमें से करता हूँ? तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से मैं, देखो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से मैं किसका पेमेंट कर सकता हूँ? टैक्स का पेमेंट कर सकता हूँ। वेर एज इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से मैं ऑल ड्यूज का पेमेंट कर सकता हूँ, जैसे कि tax, interest, penalty, late fee etcetera. अगर और भी कुछ रहा और कोई भी डिमांड वगैरह आया, वो सब मैं किससे पे कर सकता हूँ? कैश। क्रेडिट लेजर से सिर्फ और सिर्फ टैक्स का पेमेंट होगा, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से all dues can be paid, ठीक है। पेमेंट इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के अंदर मैं कैसे करूंगा? तो मैं उसको ई पेमेंट करूंगा, debit card, credit card, net banking, NEFT, RTGS, IMPS, unlimited amount. अगर मैं बैंक में जाके ओवर द काउंटर पेमेंट कर रहा हूं तो मैक्सिमम कितना पेमेंट कर सकता हूं मैं? दस हजार रुपए का मैक्सिमम पेमेंट कर सकता हूं, ठीक है। पेमेंट होता है फॉर्म PMT zero six के अंदर। Amount available under any head of electronic cash ledger cannot be utilized for discharging the liability of other head. देखो जीएसटी के अंदर है ना मेरे मेजर हेड्स कौन से? आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी जिसको यूटीजीएसटी बोलते हैं। यहाँ पे माइनर हेड आता है Tax, interest, penalty, late fee, others. तो अगर मेरा कोई अमाउंट ये वाले लेजर के अंदर है और मुझे इधर कुछ पेएबल आ रहा है तो मैं ये पेमेंट इसके अगेंस्ट नॉक ऑफ नहीं कर सकता। Respective major head and respective minor head का पेमेंट ही उसी के अगेंस्ट एडजस्ट होगा। यानी कि मेरे पास आईजीएसटी में टैक्स अमाउंट पेएबल है, कैश में है आईजीएसटी टैक्स, उसको यूज किधर करूंगा मैं? सिर्फ आईजीएसटी का टैक्स के अगेंस्ट ही यूज कर सकता हूं। मैं उसको आईजीएसटी के इंटरेस्ट के अगेंस्ट भी यूज नहीं कर सकता, सीजीएसटी का टैक्स के अगेंस्ट भी यूज नहीं कर सकता। Same major and same minor head के अगेंस्ट ही उसको यूज करने का। क्या मैं इसको ट्रांसफर कर सकता हूं क्या ये अमाउंट को यहाँ पे? तो आंसर इज यस। उसके लिए मुझे फॉर्म भरना पड़ता है PMT 09। क्लियर है सबको? चलो फिर ये मैंने अभी आपको ऑलरेडी बता दिया है, ये अपन ने ऑलरेडी देखा था आईजीएसटी वगैरह कौन से कौन से इसके अंदर रहता है, यूटिलाइजेशन कैसे करते हैं सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी का। चलो ये यही वही चार्ट था जो अपन ने ऑलरेडी देखा हुआ है। सर अगर मेरे मल्टीपल टैक्स लायबिलिटीज है तो मैं उसको कौन से ऑर्डर में पे करूंगा? तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, self assessment tax previous tax period का पे करूंगा, फिर करंट टैक्स पेमेंट का पे करूंगा, फिर इसके बाद में जो भी मेरा अदर ड्यूज है उसका पेमेंट करूंगा। ठीक है, फिर आता है मेरा electronic liability ledger, credit ledger, electronic cash ledger, फिर आता है रिफंड। चलो ये जो पॉइंट्स है ना ये अपन कल कंटिन्यू करेंगे एंड कल फिर अपन इसका स्कैनर सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। आज के लिए यहीं पे स्टॉप कर दे, ठीक है। चलो see you guys tomorrow, bye bye.